holi के त्यौहार में हम लोग अनेक तरह के पकवान बनाते हैं। बनाते बनाते हमें पता ही नहीं चलता कि सुबह से अब शाम होने को आ गई और हमारा किचन का काम ख़त्म ही नहीं हुआ। तो आइए सबसे आसान तरीके से कटहल की ग्रेवी वाली सब्ज़ी तैयार करते हैं, बिल्कुल कम समय में। Welcome back to my channel Bandana's recipe. इसे तैयार करने के लिए मैंने एक कटहल लिया है और उसे मैं काट कर अच्छी तरह से धोने के बाद गर्म पानी में हल्का सा नमक और हल्दी डालकर उसे बॉईल कर ले रही हूँ। कटहल के टुकड़ों को हमें ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, आपको हल्का सा बॉईल करके ही इसे उतारना है। अब हमें कटहल के टुकड़े को गर्म तेल में डालकर अच्छी तरह से गोल्डन कलर आने तक फ्राई करते रहना है। कटहल अब गोल्डन फ्राई हो गया है, मैं इसे अब उतार रही हूँ और आगे तैयारी करती हूँ मसालों की। मसालों में मैंने लहसुन, अदरक, प्याज और हरा मिर्च ली हूँ और साथ में मैं काजू ऐड कर रही हूँ। 10 से 15 काजू ऐड करूँगी और एक चम्मच के करीब मैं इसमें पोस्तू भी ऐड करूँगी, जिससे ग्रेवी बहुत थिक हो जाएगा। और मसालों को मैं पीस लूँगी, पीस कर आगे की तैयारी करूँगी। कटहल का मसाला पूरी तरह से तैयार है। अब तेल गरम करके उसमें मैंने थोड़ा सा हींग, एक चुटकी और गोटा जीरा ऐड की हूँ और गोटा गरम मसाला भी कुछ ऐड करने के बाद मैं थोड़ा सा आलू ऐड करूँगी। सब्जी में थोड़ा आलू डालने से उसका टेस्ट और अच्छा होता है। और साथ में मैंने एक प्याज को काट कर उसी के साथ फ्राई करूँगी। जो मसाले मैंने तैयार किया था, पोस्तू, काजू और अदरक लहसुन का पेस्ट, उसे मैं उसमें ऐड करके अच्छी तरह से तेल छोड़ने तक फ्राई करती रहूँगी। अब इसमें मैं दो टमाटर ऐड करूँगी। टमाटर आप डालिएगा, इससे ग्रेवी और अच्छी लगती है खाने में। टमाटर ऐड करने के बाद बेसिक से मसाले, जो सूखे मसाले होते हैं, उसमें मैंने गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, दो तेज़पत्ता ऐड की हूँ और इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी। थोड़ा सा मैंने इसमें हल्का सा पानी ऐड किया था जिससे मसाला चिपक ना जाए। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैंने इस मसाले को अच्छी तरह से भून लिया था। अब मसाले से तेल छोड़ना स्टार्ट हो गया है। अब मैं कटहल जो हमने फ्राई करके रखा था उसे इसमें ऐड कर दूँगी। अब मसालों के साथ साथ कटहल को भी थोड़ी देर फ्राई करती रहूँगी। इससे मसाला अच्छी तरह से कटहल के अंदर तक चला जाएगा। और साथ में हमें इसमें नमक भी ऐड करना है। इसी समय मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी। मम्मी वाला प्यार, नमक स्वाद अनुसार, इसके बिना तो पूरी सब्जी ही बेकार। अब मसाला और नमक अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। बस इसी समय हमें kukar में एक सीटी के लिए इसे अब डाल देना है। जितनी आपको थिक ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप ग्रेवी में पानी डाल सकते हैं और kukar में डालकर बस एक सीटी ही दीजिए।
अब हमारी Kathal Ki sabji तैयार हुई है कि नहीं, मैं kukar को खोलकर देख लेती हूँ। हमारी कटहल की ग्रेवी वाली सब्ज़ी अब पूरी तरह से तैयार है। आपने देखा कितनी झटपट से ये कटहल की ग्रेवी वाली सब्ज़ी तैयार हुई है। इस holi कम समय में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट कीजिएगा और नए हैं तो सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। मेरे चैनल की रेसिपी को पूरा देखने के लिए thank you. Bandana's recipe की तरफ से आप सभी को holi की बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएँ। मिलते हैं फिर से एक नई यम्मी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी holi.